नमस्कार, मैं हूं प्रवीण और आप सभी देख रहे हैं NewsClick का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। महिला किसानों की संसद से तेज होता कृषि कानूनों के खिलाफ विरोध। मजदूरों, किसानों, खेत मजदूरों ने ऐतिहासिक अभियान का किया आगाज। हमारी तीसरी खबर में हम बात करेंगे कर्नाटक की, जहां पर पार्टी विवाद के बीच मुख्यमंत्री B S Yediyurappa ने इस्तीफा दिया। पेगासस कांड, पूर्व बीएसएफ चीफ, रॉ, ईडी के उच्च अधिकारी और केजरीवाल के सहयोगी भी थे निशाने पर। और आखिर में हम बात करेंगे कोरोना अपडेट की। देश में 24 घंटों में उनतालीस हजार तीन सौ इकसठ नए मामले, 416 मरीजों की मौत। तीन कृषि कानूनों के खिलाफ आठ महीने से चल रहे विरोध को तेज करते हुए आंदोलनरत किसानों ने भारतीय संसद के समकालीन ही जंतर मंतर पर अपनी यानी किसानों की संसद शुरू कर दी है। इसी सिलसिले में महिला किसानों की संसद भी जंतर मंतर पर जारी है। देखिए जंतर मंतर से वरिष्ठ पत्रकार भाषा सिंह की यह ग्राउंड रिपोर्ट।
आज महिला संसद हो रही है, देश में अभी इतनी महिला सांसद नहीं हुई जितनी यहाँ बैठी हुई हैं।
जी, यही यही दिखा।
क्या लगता है कि क्या आ, मैसेज है यहाँ का?
ये बहुत महत्वपूर्ण बात है जो ये महिला संसद हो रही है और मैं तो किसान मोर्चे को बधाई दूंगी कि उन्होंने इसके लिए भी समय निर्धारित किया, क्योंकि महिलाओं को अपनी बात कहने, अपना हुनर दिखाने का मौका नहीं मिलता है। उस संसद में तो आठ परसेंट, दस परसेंट ही महिलाएं हैं। जो महिला आरक्षण बिल है उसको वो पास ही नहीं कर रहे हैं, विधानसभा में ही नहीं है। और यहाँ दो सौ औरतें तैयारी करके आई हैं कि उनको काले कानूनों पर बोलना है, बहुत रेलेवेंट बातें बोलनी हैं और जो महंगाई से पीड़ित हैं उसका भी उन्होंने सीधे-सीधे संबंध किया है, जो आवश्यक वस्तु अधिनियम को इन्होंने ख़त्म कर दिया। तो ये एक जो उदाहरण है इस बात का है कि आज महिलाओं को कई मामलों में मान्यता नहीं मिलती है।
महिला किसान यहाँ बैठे हैं, लेकिन सरकार तो महिलाओं को किसान नहीं मानती।
ਹਾਂਜੀ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਕਿਸਾਨ ਮਹਿਲਾ ਹੀ ਆ। ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਪਿੱਛੇ ਸਾਡੇ ਕਦੋਂ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਇੱਥੇ ਬੈਠੇ ਤਾਂ ਪਿੱਛੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਜੋ ਵੀ ਅਸੀਂ ਅਫਸ- ਆ- ਆਪਣੀ ਫਸਲ ਕਟਾਈ ਕੀਤੀ ਆ, ਬਿਜਾਈ ਕੀਤੀ ਆ, ਸਾਰੀ ਮਹਿਲਾ ਨੇ ਕੀਤੀ ਆ। ਤੇ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਅ- ਆਪਣੇ ਸਾਡੇ ਕਿਸਾਨ ਭਾਈਆਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ, ਸੰਸਦ ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਮਹਿਲਾ ਦਾ ਦਿੱਤਾ ਆ।
हरियाणा में खट्टर जी तो सुन नहीं रहे हैं कुछ किसानों की।
सुन नहीं रहे जाए तो उरा आ रहे हाँ फिर।
हाँ?
सुन नहीं रहे जाए तो उरा आ रहे हाँ, उरा इसीलिए आ रहे हमें सुनो हमारी बच्चे हमारे घर बैठे हैं, मामना दिक्कत बहुत आ रही है, हैं?
हम्म, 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 हम्म।
ये मामे इतनी दूर आए, मारा के काम को नहीं घर में हैं?
तो मोदी ने बिठा रखे हमारे सड़कों पे, क्योंकि जो हमारे काले कानून है, क्योंकि उन्हें की वजह से हम सड़कों पे बैठे हैं और जो वो संसद चला रहे, आज हमारी महिला संसद यहाँ पर चला रही है।
ये बताइए, महिला किसान देश भी नहीं मानता, किसान खुद भी अभी तक नहीं मानते रहे कि महिला किसान होती है। किसान का मतलब अभी तक मर्द रहा है।
यस, ये ये हमारी पितृसत्ता की और पुरानी सोच की निशानी है, जिसके लिए इसको कंसिडर नहीं किया गया। लेकिन 2017 का सैंपल सर्वे ऑफ इंडिया जो है वो भी अब मानता है कि किस जो औरतें हैं वो भी किसान है। सीधी सीधी 29% किसान हैं और इनडायरेक्ट वे से जैसे वो जो पशु पालना है, रोटी लेकर जाना है और खेत का और जो सपोर्टिंग काम है सारा, वो उसको भी जब शामिल किया गया, जैसे कपाह वगैरह का उसकी चुनाई करना, सो इस सारे को जब मान लिया गया है तो 80% हमारी औरतें किसानी में है सीधे सीधे। और जब वो घर में रोटी बनाती है, मजदूरों की लेकर जाती है, वो भी तो किसानी को सपोर्ट करती है। तो ये बात ये है कि अभी औरतें जागरूक हुई है और वो समझ रही है कि हमारा योगदान।
Centre of Indian Trade Unions, Akhil Bharatiya Kisan Sabha और All India Agriculture Workers Union ने साझे तौर पर 25 जुलाई से 15 दिन तक का लंबा देशव्यापी अभियान शुरू किया है। यह अभियान ऐसे समय पर हो रहा है जब केंद्र सरकार किसानों और मजदूरों की मांगों को मानने की तरफ कोई कदम बढ़ाती नहीं दिख रही। अभियान के तौर पर तीनों संगठनों के सदस्य देश के अलग-अलग हिस्सों में अपनी मांगों को लेकर जागरूकता फैलाएंगे। मजदूरों, किसानों और खेत मजदूरों के संगठनों का यह अभियान 9 अगस्त को भारत बचाओ के नाम से होने वाले देशव्यापी विरोध प्रदर्शन के मद्देनजर किया जा रहा है। ठीक इसी दिन 1942 में महात्मा गांधी के भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई थी, जो अंग्रेजों को भारत से भगाने में अहम अभियान साबित हुआ था। सीटू के अध्यक्ष हेमलता ने न्यूज़क्लिक को बताया कि कुल 7 मांगे रखी जाएंगी। उनके अनुसार इनमें रुपए का नगद समर्थन शामिल होगा। सभी गैर आयकर दाता परिवारों को साढ़े सात हजार रुपए का नगद समर्थन, जरूरतमंद लोगों को राशन सहायता, सा-, सार्वभौमिक मुफ्त टीकाकरण, 3 कृषि कानूनों और श्रम संहिताओं को वापस लेने के साथ-साथ अन्य मांगे शामिल की जाएंगी। कर्नाटक बीजेपी में जारी विवाद के बीच मुख्यमंत्री B S Yediyurappa ने सोमवार को अपने पद से त्यागपत्र दे दिया। 2 साल पहले ही आज ही के दिन उन्होंने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी। B S Yediyurappa कर्नाटक में लिंगायत समुदाय के सबसे बड़े नेता के तौर पर जाने जाते हैं। बीजेपी के अंदर भी उनकी मजबूत पकड़ रही है। बीजेपी कर्नाटक में चल रहे इस विवाद और इस इस्तीफे पर सुनते हैं क्या कहना है वरिष्ठ पत्रकार अभिसार शर्मा का।
कहने को बात है कर्नाटक के मुख्यमंत्री येदियुरप्पा के इस्तीफे की, मगर यह मुद्दा बहुत बड़ा है दोस्तों। दो साल तक, सिर्फ दो साल तक कर्नाटक के मुख्यमंत्री बने रहने के बाद इस शख्स येदियुरप्पा ने आखिरकार पद से इस्तीफा दे दिया। इसके मायने क्या है दोस्तों? और आज इस इस्तीफे के चलते कई लोग कटघरे में, खासकर हमारी मीडिया।
मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि येदियुरप्पा आज से करीब दो साल पहले मुख्यमंत्री बने थे, जब कांग्रेस और जेडीएस की सरकार को साम दाम दंड भेद से हरा दिया गया था। आपको याद होगा ढेरों ऐसे वीडियो सामने उभर कर आए थे जिसमें खुद कथित तौर पर येदियुरप्पा जो हैं नागन गौड़ा नाम के एक एमएलए से बात कर रहे थे कि अगर तुम मेरी पार्टी में आ जाओ तो मैं तुम्हें करोड़ों रुपए दूंगा। और खुद एच डी कुमारस्वामी ने इस बात की आशंका जतलाई थी जो उस वक्त जेडीएस और कांग्रेस के सीएम थे। और उसी दौरान दोस्तों एक और दिलचस्प चीज होती है जिसका पता हमें अब जाके पता चला है। उस वक्त यानी 2019 में पेगासस के जरिए इसराइली सॉफ्टवेयर, इसराइली जासूसी तकनीक पेगासस के जरिए इन तीन चेहरों की जासूसी करवाई जा रही थी। आपके स्क्रीन पर यह हैं सिद्धरामैया, इनके सेक्रेटरी की कथित तौर पर फोन जो है उसकी पेगासस के जरिए जासूसी करवाई जा रही थी या कोशिश की गई थी। अब आपके स्क्रीन पे एच डी कुमारस्वामी जो कि उस वक्त के चीफ मिनिस्टर थे, इनके भी सेक्रेटरी की जांच कराई जा रही थी। और अब दोस्तों आपके स्क्रीन पर हैं जी परमेश्वरा जो कि उस वक्त के डेप्यूटी सीएम थे, उनके भी फोन की कथित तौर पर पेगासस के जरिए जांच कराई जा रही थी, हैक कराया जा चुका था। और यही नहीं, ये वो दौर था जब कांग्रेस के नेता राहुल गांधी के फोन को भी पेगासस के जरिए निशाना साधा गया था। इसलिए मैंने कार्यक्रम में मैं आपको कहा कि 2019 तक जो कांग्रेस और जेडीएस की सरकार थी उसे साम दाम दंड भेद से बीजेपी ने ऑपरेशन लोटस के जरिए हरा दिया और अब दो साल बाद उस येदियुरप्पा को भी हटना पड़ा। येदियुरप्पा वो नेता हैं जिसके चलते भारतीय जनता पार्टी को दक्षिण भारत में पांव जमाने में मदद मिली थी। आज उसी येदियुरप्पा को इन्होंने पद से हटा दिया था और मैं आपको बताता हूं क्यों और इसके मायने क्या हैं। दोस्तों, येदियुरप्पा कहने को भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं, मगर येदियुरप्पा किसी भी कीमत पर सांप्रदायिक नहीं है। वो लिंगायत समुदाय के एक नेता जरूर थे, जातिवादी नेता उन्हें आप कहा, कह सकते हैं, मगर सांप्रदायिक नेता कभी नहीं थे। उनके मुंह से, उनके काम से कभी भी आपने ऐसा नहीं देखा होगा कि उन्होंने किसी तरह से कुछ मुस्लिम विरोधी काम देखा होगा। जबकि आपके स्क्रीन पर यह है Tejasvi Surya, ये कर्नाटक से सांसद हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों इस वीडियो में एक कथित तौर पर बेड स्कैम में वो एक सेंटर में घुस जाते हैं, कोरोना सेंटर में घुस जाते हैं और वहां पर मुसलमानों के नाम पढ़ने शुरू कर देते हैं और उसके बाद 20 मुसलमानों को हटा भी दिया जाता है। बाद में जब सोशल मीडिया में इसको लेकर बवाल होता है तो यह शख्स Tejasvi Surya फिर माफी मांगने के लिए सामने आ जाता है कि मुझसे गलती हो गई। उस वीडियो की एक छोटी सी झलक देखिए दोस्तों कि अब येदियुरप्पा जाने के बाद कर्नाटक के अंदर आरएसएस किस तरह से अपना तजुर्बा बेलाग करने वाली है, बेधड़क करने वाली है। देखिए उस वीडियो का एक छोटा सा हिस्सा।
Pasha, Mohammad Zayed, Alsai Sair, Umer Khan, Salman Hurif, Zamir Pasha, Zabi Ullah Khan, Syed Hasnain, Syed Shahid, Shahid Shabazz, MD Yunus, Syed Moin Shah, Syed Muez Shah, Alsain. Who is this? Who are these people?
तो देखा आपने, यहां पर Tejasvi Surya मुसलमानों के नाम पढ़ रहा था, खुलेआम एक सांप्रदायिक काम। तो आज मैं एक सवाल और करना चाहता हूं। येदियुरप्पा जाने के बाद एक बात तय है कि अब आरएसएस का काम चलेगा, क्योंकि ये दो लोग बी एल संतोष और Tejasvi Surya लगातार येदियुरप्पा के पीछे पड़े हुए थे। उनके पार्टी के कई नेता येदियुरप्पा से खुश नहीं थे।
पेगासस जासूसी कांड की परतें दिन पर दिन खुलती जा रही हैं। दिल्ली के सीएम arvind kejriwal के सहयोगी और प्रवर्तन निदेशालय के अधिकारी भी पेगासस स्पाईवेयर के निशाने पर थे। द वायर ने इस जासूसी घोटाले पर ताजा रिपोर्ट में इन नामों का खुलासा किया। प्रवर्तन निदेशालय के वरिष्ठ अधिकारी राजेश्वर सिंह के दो फोन नंबर और उनके परिवार की तीन महिलाओं के नंबर फ्रांस की नॉन प्रॉफिट फॉरबिडन द्वारा एक्सेस किए गए डेटाबेस पर मिले हैं, जिन्हें उन्होंने द वायर, वॉशिंगटन पोस्ट और अन्य मीडिया संस्थानों से शेयर किया है। इसके साथ ही दिल्ली के सीएम arvind kejriwal के निजी सहायक के रूप में काम कर चुके पूर्व भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी वीके जैन भी पेगासस के निशाने पर थे। साथ ही लीक हुए रिकॉर्ड में पीएमओ और नीति आयोग में काम करने वाले कम से कम एक एक अधिकारी के नंबर भी इसमें मिले हैं। इसके साथ ही सुरक्षा एजेंसी रॉ के एक पूर्व उच्च अधिकारी और बीएसएफ के भी पूर्व चीफ का नाम इस सूची में सामने आया है। और आखिर में हम बात करेंगे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज सोमवार यानी 26 जुलाई को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के उनतालीस हजार तीन सौ इकसठ नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से बीते दिन में 416 मरीजों की मौत हुई है, जिनमें सबसे ज्यादा 123 मरीजों की मौत महाराष्ट्र में हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित पैंतीस हजार नौ सौ अड़सठ मरीजों को ठीक किया गया और एक्टिव मामलों में फिर 2977 मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ चौदह लाख ग्यारह हजार दो सौ बासठ हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख बीस हजार नौ सौ सड़सठ लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित संतानवे दशमलव तीन छह फीसदी यानी तीन करोड़ पांच लाख उन्यासी हजार एक सौ छह मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर एक दशमलव तीन शून्य फीसदी यानी चार लाख ग्यारह हजार एक सौ नवासी हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की तिरालीस करोड़ इक्यावन लाख छियानवे हजार एक डोज दी जा चुकी है, जिनमें से अठारह लाख निन्यानवे हजार आठ सौ चौहत्तर वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। न्यूज़क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।